कहानी की शुरुआत साल 2020 से होती है, जब हारू ड्रैगन बैंक नाम के टेक कंपनी के बिल्डिंग के रूफटॉप पे खड़ा था और अंदर कंपनी के सीईओ केरी का इंटरव्यू ले रही थी। 5000 लोगों में से अब सिर्फ़ 80 लोगों का इंटरव्यू लेना बाकी रह गया था। गाकू नाम का बंदा वॉशरूम में अपने इंटरव्यू की अच्छी से प्रैक्टिस करने के बाद इंटरव्यू हॉल में जाता है। काफ़ी नर्वस होने की वजह से वो जब चेयर पे बैठना चाहता है तो फिसल कर गिर जाता है। वो पूरे इंटरव्यू में काफ़ी डर डर कर सवालों के जवाब देता है। इसके बाद हारू इंटरव्यू देने आता है। उसमें कॉन्फिडेंस कूट कूट कर भरा था। वो काफ़ी बिंदास होकर इंटरव्यूअर के हर सवाल का जवाब देता है, जिससे केरिका काफ़ी इम्प्रेस होती है। आगे गाकू फ़ूड वेंडिंग मशीन से खाना खरीद रहा था, तभी नोट हवा में उड़ जाती है और उसे हारू पकड़ लेता है। दोनों एक दूसरे को देखकर पहचान जाते हैं। फिर ये साथ में खाना खाने जाते हैं, जहाँ इनकी बातों से हमें पता चलता है कि हारू खुद को लकी मानता है और उसने कई सारे इंटरव्यूज क्रैक किए हैं। वहीं गाकू काफ़ी डरा सहमा सा रहता है। आज तक उसने एक भी इंटरव्यू क्रैक नहीं किया, जबकि वो कंप्यूटर में एक्सपर्ट है। सीन अब 2016 में शिफ्ट होती है। एक रात कुछ बदमाश लड़के गाकू का सारा सामान छीन कर उसे बुली कर रहे थे। तभी वहाँ गाकू का क्लासमेट हारू हीरो की तरह एंट्री लेता है और उन्हें जमकर पीटता है। फिर उसका ध्यान सीसीटीवी पे पड़ता है, जिसे देखकर वो वहाँ से भाग खड़ा होता है। वो गाकू को बताता है कि अब तो मैं पक्का एक्सपेल कर दिया जाऊँगा, जिससे गाकू को बहुत बुरा लगता है। हारू को बचाने के लिए वो अपने लैपटॉप से सीसीटीवी कैमरा को हैक करके उस वक्त की फुटेज डिलीट कर देता है, जिससे हारू काफ़ी इम्प्रेस हो जाता है और उसे लगता है कि गाकू फ्यूचर में ज़रूर कुछ अच्छा बड़ा काम करेगा। मगर प्रेजेंट में तो उसकी हालत खराब थी, उसके पास एक जॉब तक नहीं थी। इसलिए अगले दिन गाकू ड्रैगन बैंक कंपनी के ग्लासेस साफ़ करने का काम करता है ताकि कुछ पैसे आ जाए। वहीं अंदर इंटरव्यू में सिलेक्ट हुए लोगों की ट्रेनिंग चल रही थी। तभी गाकू के पास हारू आता है और कहता है, मुझे सिलेक्ट कर लिया गया था, पर तुम्हें नहीं, इसलिए मैंने खुद ही जॉब छोड़ दी। जो कंपनी तुम्हारे जैसे जीनियस को काम पे ना रखकर मेरे जैसे झोल झाल करने वाले आदमी को काम दे रही है, वो ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाएगी और इस कंपनी को तो हम ही खरीदेंगे। चलो हम दोनों मिलकर ट्रिलियन गेम नाम की कंपनी बनाते हैं। इसमें हम ट्रिलियंस कमाकर इस कंपनी को खरीद लेंगे। इस वक्त हारू गाकू को लग्जरियस लाइफ के बड़े बड़े सपने दिखाता है, जिसमें उनके पास शानदार घर, नौकर चाकर और गाड़ियाँ होंगी, मगर गाकू को कुछ भी पल्ले नहीं पड़ता। वहीं फ्यूचर में ट्रिलियन गेम नाम की कंपनी काफ़ी बड़ी हो गई होती है और वो जल्द ही अमेरिका और सऊदी अरबिया की एआई कंपनी से हाथ मिलाती है, जिससे सभी मीडिया वाले गाकू का इंटरव्यू लेने के लिए पीछे पड़ जाते हैं। मगर इसमें वो लोग को फाउंडर हारू के बारे में भी सवाल कर रहे थे।
जिसका जवाब गाकू नहीं देना चाहता। यानी फ्यूचर में हारू ट्रिलियन गेम कंपनी का हिस्सा नहीं है, जबकि इसे शुरू करने का आइडिया उसका ही था। तो आखिर इनके बीच क्या हुआ, ये हमें आगे पता चलेगा। खैर, गाकू की असिस्टेंट उसे एक न्यू ऑफिस देती है जो काफी बड़ा और खूबसूरत था, मगर गाकू को छोटे ऑफिस की ही आदत थी। आगे असिस्टेंट उसके पुरानी चेयर को कबाड़ में फेंकने वाली थी, जिसे गाकू मना कर देता है क्योंकि उसके उस चेयर से कई सारी पुरानी यादें जुड़ी थी। सीन अब साल 2023 में शिफ्ट होती है, जब हारू गाकू के लिए न्यू चेयर खरीद लाता है। उसने वो चेयर दो लाख यान में खरीदी थी, जबकि उन दोनों की सेविंग मिलाकर दो लाख यान ही हो रहे थे, जिससे गाकू कंपनी शुरू करने वाला था। पर यहाँ तो हारू ने सारे पैसे की एक चेयर खरीद ली थी, तो बाकी की चीजें कैसे होगी। हारू उसे फिक्र ना करने से मना करते हुए कहता है, गूगल, अमेज़न और माइक्रोसॉफ्ट सारी ही कंपनीज की नेटवर्थ ट्रिलियन में है, इसलिए हमें भी ट्रिलियन डॉलर कमाना होगा। दूसरे शब्दों में कहे तो ट्रिलियन डॉलर से हम इस दुनिया की कोई भी चीज खरीद सकते हैं, पर कंपनी शुरू करने के लिए हमें फंड्स अरेंज करने होंगे, जिसके लिए हारू गाकू को साथ लेकर एक इन्वेस्टर के पास जाता है। उसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था, पर वो इन्वेस्टर को डमी पोर्टफोलियो दिखाकर इम्प्रेस कर लेता है, जिससे इन्वेस्टर उसे एक मिलियन की फंड देने को राजी हो जाता है। मगर हारू उनसे पचास मिलियन की मांग करता है, जिसके लिए वो इन्वेस्टर राजी नहीं हो पाता। पर हारू हार नहीं मानता, वो आगे भी कई सारे इन्वेस्टर्स को मनाने की कोशिश जारी रखता है। इस प्रोसेस में वो धड़ल्ले से झूठ बोलता है। इतने सारे रिजेक्शन मिलने से गोकू तो हिल जाता है, पर हारू टेंशन फ्री था। उसे पता था कि वो किसी न किसी तरह अपने मंजिल तक पहुंच ही जाएगा। नेक्स्ट सीन में वो ड्रैगन बैंक की केरिका से मिलकर फंड मांगता है, जिसपे केरिका कहती है कि वो कंपनी जिसे फ्रेंड्स मिलकर स्टार्ट करते हैं वो जल्द ही बंद हो जाती है। इस पे हारू कहता है कि नहीं, हमारी नंबर वन यारी है, ये कभी नहीं टूटने वाली। और रही बात ट्रस्ट की, तो मैं एक ही शॉट में सारे बॉल्स पॉकेट कर सकता हूँ, वो भी ब्लाइंड फोल्ड करके। पर इसके बाद तुम्हें हमें फंड करना होगा। केरिका को ये इम्पॉसिबल लगता है, इसलिए वो मान जाती है। मगर आंखों पे टाई बांधने के बाद भी हारू सारे बॉल्स एक ही शॉट में पॉकेट करने में कामयाब हो जाता है, जिससे सभी हैरान हो जाते हैं। केरिका तुरंत ही पैसों से भरा बैग मंगवाती है, उसमें सौ मिलियन थे, जिसे देखकर गाकू और हारू की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। मगर इसके बदले केरिका की एक शर्त थी, वो उनकी कंपनी का 51% शेयर अपने नाम करने को कहती है, जिसके लिए हारू राजी नहीं होता, क्योंकि इससे कंपनी का सारा कंट्रोल केरिका के पास चला जाएगा, इसलिए वो मुंह पे मना करके वहां से चला जाता है। उनके जाने के बाद केरिका का असिस्टेंट देखता है कि जिस टाई को बांधकर हारू ने पॉकेट किया था उसके आर पार दिखता है, यानी उसने चीटिंग किया है, जिसके बारे में केरिका को पहले से पता था।
इंटरव्यू वाले दिन ही वो समझ गई थी कि हारू क्या चीज़ है, इसलिए वो हारू को किसी भी तरह अपने कंट्रोल में लेना चाहती है ताकि वो उसे अपना काम करवा सके। दूसरी ओर हारू एक बार में जाकर हल्ला कर देता है कि ड्रैगन बैंक हमें हंड्रेड मिलियन की फंड दे रही है, जिससे बाकी के इन्वेस्टर्स के कानों तक ये बात पहुंच जाए और वो इन्हें अच्छी डील दे सके। तभी एक लेडी से इन्हें पता चलता है कि ड्रैगन बैंक हैकाथॉन नाम के एक इवेंट ऑर्गेनाइज कर रही है, जिसमें दुनिया भर के बेहतरीन हैकर पार्टिसिपेट करके एक फेक सर्वर को हैक करेंगे और पॉइंट्स कलेक्ट करेंगे। जो भी इस गेम को जीतेगा उसे टेक इंडस्ट्री का अच्छा खासा टेंशन मिलेगा। ये सुनते ही हारू फटाक से गाकू को उस कंपटीशन के लिए रजिस्टर कर देता है, पर उसने रजिस्ट्रेशन नाम में अपना टीम का नाम लिखने के बजाय ये लिखा था कि करिका ने हमें हंड्रेड मिलियन का फंड ऑफर किया है, हम बाकी इन्वेस्टर्स की इन्वेस्टमेंट भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। ये चीज केरिका का असिस्टेंट नोटिस करता है। वो समझ जाता है कि ये सब हारू की चाल है, पर वो ये भी जानता था कि इस इवेंट में हजारों हैकर्स पार्टिसिपेट करेंगे जो ऑनलाइन मुकाबला करेंगे, जिसके बाद सिर्फ 12 टीम को ही ऑफलाइन इवेंट में आने का मौका मिलेगा, जिसमें गाकू की टीम का तो कोई चांस ही नहीं है। क्वालिफाइंग राउंड वाले दिन गाकू अपने रूम पे हारू का इंतजार कर रहा था, इसलिए वो उसे कॉल करके कहता है कि भाई गेम स्टार्ट होने वाली है, तू कहाँ है? जिसमें हारू जवाब देता है कि मैं तो पार्टी कर रहा हूँ, तू अकेले ही पार्टिसिपेट कर। इससे गाकू नर्वस होकर लॉग इन करता है। ये कंपटीशन 12 घंटे चलने वाली थी, जिसमें कई सारे अलग अलग तरह के टेस्ट थे। गाकू अपना सारा दिमाग लगाकर क्वेश्चन सॉल्व करता है और उसकी रैंक टॉप हाफ में आ जाती है, पर बाकी के टीम में चार चार लोग थे और गाकू अकेला, इसलिए उसे टॉप ट्वेल्व में आना इम्पॉसिबल लग रहा था। रात में हारू हाथ में एक लैपटॉप लेकर आता है, जिसमें लगभग सौ कंप्यूटर नर्ड्स वीडियो कॉल पे थे, जो अब गाकू की मदद करने वाले थे। दरअसल हारू ने अपनी एक्सपेंसिव वॉच बेचकर कंप्यूटर नर्ड्स की एक मीटअप अरेंज की थी। उनके साथ पार्टी वगैरह करके उसने उन्हें गाकू की मदद करने के लिए राजी कर लिया था। अगली सुबह तक वो लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और टॉप ट्वेल्व में अपनी जगह बना लेते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होती है सिक्योरिटी चैंपियनशिप के फाइनल पे, जहां गाकू नोटिस करता है कि हारू अभी तक नहीं आया है। वो गेम स्टार्ट होने से ठीक पहले एक अजीबो गरीब आउटफिट के साथ एंट्री लेता है। वो प्रेयर करने के लिए अजीब सी स्टिक भी लेकर आया था। वो किरिका से कहता है कि अगर हम आज हार गए तो हमेशा के लिए तुम्हारे गुलाम बन जाएंगे और अगर जीत गए तो तुम हमारी हो जाओगी। इस पे किरिका कहती है हमेशा के लिए तो पता नहीं, पर तुम्हारे साथ वन नाइट स्टैंड जरूर करूंगी, जिससे किरिका का असिस्टेंट भी हैरान हो जाता है। इसके बाद हारू अपने स्टिक को हिला हिला कर प्रेयर करने लगता है, जिससे बाकी के पार्टिसिपेंट्स वाईफाई कनेक्ट नहीं कर पाते, क्योंकि हारू के स्टिक में एल्यूमिनियम फॉइल लगी हुई थी। वहीं गाकू आराम से कनेक्ट करके बाकी के पार्टिसिपेंट्स पे हैक करके पॉइंट कलेक्ट करने लगता है, पर जल्द ही ऑर्गेनाइजर ये चीज समझ जाते हैं। वो हारू को रोक देते हैं।
जिससे सबका ध्यान अब उसके टीम पे चला जाता है और सब मिलकर गाकू पे अटैक करते हैं, जिससे गाकू घबरा जाता है क्योंकि वो पॉइंट लूज करता जा रहा था। तब हारू उसे हौसला देता है और बताता है कि मैंने एक राउटर छिपा दिया था। जब इन लोगों ने वाईफाई से कनेक्ट किया तो इन्होंने ऑफिशियल वाईफाई की जगह हमारे राउटर से कनेक्ट कर लिया था। अब तुम्हारे पास उनके पासवर्ड है, जिसकी मदद से तुम आसानी से उनके कैसल पे अटैक करके पॉइंट कलेक्ट कर सकते हो। हारू की बात मानकर गाकू आसानी से जीत जाता है, मगर उनकी ये धोखेबाजी पकड़ी जाती है, जिसके वजह से उन्हें गेम से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। पर किरिकी काफी खुश होती है कि ये दोनों कंपनी स्टार्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। पर किरिकी से भी ज्यादा खुश कोई और था और वो थे मिस्टर कीडोइन, जो कि एक इन्वेस्टर थे और अब वो गाकू और हारू को फंड करने को तैयार थे, इसलिए वो उन दोनों को एक बार में ले जाते हैं जहां कई सारी मॉडल्स थी। सियोरी नाम की मॉडल्स ने तो कई सारे एड शूट किए हुए थे। वहां हारू गाकू को ग्रेट इंजीनियर कहकर इंट्रोड्यूस करता है, जिससे मॉडल्स उसमें इंटरेस्ट लेने लगती है। उन्हें वो काफी क्यूट लग रहा था। पर तभी हारू कहता है कि वो वुमनाइजर है, यानी वो हजारों लड़कियों के साथ सो चुका है। ये सुनकर गाकू का मुंह खुला का खुला रह जाता है, क्योंकि वो तो मेरी तरह बहुत शरीफ लड़का था, उसकी एक गर्लफ्रेंड तक नहीं थी। इसके बाद मिस्टर केडोइन 20% शेयर के बदले 30 मिलियन देने की बात करता है, पर आखिरी में बात 15% शेयर पे डन होती है। मगर मिस्टर केडोइन की भी एक शर्त थी। वो चाहता था कि गाकू या हारू में से कोई एक इन मॉडल्स में से किसी एक मॉडल को सेड्यूस करके उसके करीब आए। दरअसल मिस्टर केडोइन ये देखना चाहते थे कि ये चालू पुर्जे है या नहीं, क्योंकि बिजनेस करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। केडोइन की शर्त को भी हारी सियोरी के साथ सोकर पूरा कर देता है। अगले दिन मिस्टर केडोइन 30 मिलियन इन्हें दे देते हैं। तब हारू पहले महीने ही 3 मिलियन का प्रॉफिट करने की बात करता है। इस पे मिस्टर केडोइन कहते हैं कि अगर तुम अपने वादे पे खड़े नहीं उतरते तो तुम दोनों को मैं अपना गुलाम बना लूंगा। हारू शर्त मान लेता है और फिर होटल रूम के बाथटब में पैसों से नहाता है। वो उन पैसों के साथ गोकू को भी फोटोज क्लिक करता है और अपनी कई सारे वीडियोस बनवाता है। इसके बाद वो अपनी कंपनी में लोगों को हायर करने के लिए इंटरव्यू लेते हैं। उन्हें पता नहीं था कि इंटरव्यू में कैसे सवाल करने चाहिए, इसलिए वो एक बुक की मदद से लोगों की एबिलिटी चेक करते हैं। इसमें वो रिन नाम की लड़की को सिलेक्ट करते हैं क्योंकि वो सवाल का जवाब भी सही देती है, साथ ही वो हॉनेस्ट भी थी। अगले दिन वो गाकू के अपार्टमेंट पे काम करने के लिए आ जाती है, पर इन्होंने अभी तक कंपनी में क्या किया जाएगा ये डिसाइड ही नहीं किया था। तब रिन कई सारे बुक से बिजनेस आइडिया देती है। आखिर में ये फैसला करते हैं कि हमारी company AI based online store होगी, यानी एआई की मदद से लोगों को गिफ्ट सजेस्ट करेगी। पर प्रॉब्लम ये थी कि एआई बनाना कोई बच्चों का खेल नहीं था, इसमें काफी पैसे और लोगों की जरूरत थी, इसलिए ये रिन को फेक एआई बनाने का फैसला करते हैं, यानी रिन एआई बनकर लोगों को गिफ्ट सजेस्ट करेगी। रिन मन लगा कर काम करती है, जिससे उनकी कंपनी की ग्रोथ तो होने लगती है, पर इन्हें उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा था जितना इन्होंने वादा किया था। इसलिए ये तीनों मिलकर इस बारे में डिस्कस करते हैं, जिससे इन्हें पता चलता है कि लोग ज्यादातर गिफ्ट में फ्लावर देना ही पसंद करते हैं, इसलिए ये इसी पे फोकस करने का फैसला करते हैं। वैसे भी रिन पहले फ्लावर शॉप पे काम करती थी, इसलिए उसे इस फील्ड की काफी जानकारी थी। वो सही ओकेजन के लिए बिल्कुल सही फ्लावर सजेस्ट करने लग जाती है। आगे मिस्टर केडोइन इन्हें मिस सुजुकी से मिलवाते हैं। सुजुकी एक फ्लावरिंग कंपनी की मालकिन थी, वो भी ट्रिलियन गेम कंपनी में इन्वेस्ट करती है, पर इसके बदले वो अगले महीने तक 20 मिलियन की रेवेन्यू करने को कहती है। इसलिए ये नाइट क्लब में अपना पैर जमाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि नाइट क्लब में रिच लेडीज रेंटल बॉयफ्रेंड बनती थी, जिन्हें होस्ट कहा जाता था, और एक होस्ट के कई सारे क्लाइंट हो सकते हैं। लेडीज अपने होस्ट को महंगे फ्लावर देना बहुत पसंद करती थी, पर प्रॉब्लम ये थी कि यहाँ हिरोतो नाम का बंदा नंबर वन होस्ट था, और अगर इन्होंने उसके कस्टमर चुराए तो इन्हें काम से निकाल दिया जाएगा। फिर भी हारू हार नहीं मानता। वो अपनी चिकनी चुपड़ी बातों और मैजिक की मदद से दो फीमेल से बातचीत करके उन्हें उस क्लब में ले आता है। बातों की जाल से वहाँ की लेडीज को अपने ऐप से फ्लावर मंगाने के लिए राजी कर लेता है, पर एक लेडी गाकू से काफी बदतमीजी से पेश आती है, क्योंकि वो हिरोतो की कस्टमर थी, इसलिए हिरोतो के बंदे गाकू को गली में ले जाकर पीटने लगते हैं। तभी हारू गाकू को बचाने आता है। वो हिरोतो के बंदे की पिटाई करने के बाद हिरोतो से कहता है कि तुम्हें अपना नंबर वन होस्ट होने का घमंड है, लेकिन बहुत जल्द मैं नंबर वन होस्ट बनकर तुम्हारा पोजीशन छीन लूंगा। ये बात हिरोतो के ईगो को हर्ट कर जाती है। वो कहता है अगर तुम नंबर वन होस्ट बन गए तो मैं ये काम ही छोड़ दूंगा, और अगर नहीं बन पाए तो तुम दोनों को बाहर का रास्ता देखना होगा।
दूसरी ओर किरिकी सुजुकी से मिलकर उसकी कंपनी खरीदना चाहती है, क्योंकि सुजुकी की कंपनी पे चार बिलियन की उधारी है, मगर सुजुकी उसे मना कर देती है क्योंकि उन्हें हारू पे भरोसा था कि वो उसे प्रॉफिट करके उनकी कंपनी को बैंकरप्ट होने से बचा लेगा। इधर हारू अपनी क्लाइंट से फीडबैक लेकर अपने ऐप को और अपग्रेड कराता है। पहले उस ऐप में सिर्फ बर्थडे के लिए फ्लावर बुकिंग की फैसिलिटी थी, पर अब लोग मल्टीपल बुकिंग कर सकते थे और हर डेट के लिए उनकी एआई डिफरेंट टाइप की फ्लावर रिकमेंड करने वाली थी। साथ ही उसमें 20% का ऑफ भी था, जिससे इनके क्लाइंट्स खुशी खुशी कई सारे ऑर्डर प्लेस करती है, मगर वो एक ही बार ऑर्डर कर रहे थे, इन्हें रिपीट कस्टमर नहीं मिल रहे थे, क्योंकि ज्यादातर लोग ऑफलाइन शॉप से ही अच्छे से देखकर फ्लावर खरीदना पसंद करते थे। इसलिए गाकू अपने ऐप में 360 डिग्री फ्लावर देखने की फीचर ऐड कराता है ताकि कस्टमर अच्छे से फ्लावर देखकर खरीदे। इस तरह से एक महीने गुजर जाते हैं और फिर वो रात आती है जब ये फैसला होना था कि हिरोतो और हारू में से कौन नंबर वन होस्ट है। दोनों अलग अलग टेबल पे अपनी टीम के साथ बैठे हुए थे और ये अपने क्लाइंट से महंगे महंगे शैम्पेन मंगवा रहे थे। टाइम अप होने में जब 10 मिनट बचे होते हैं तो वहाँ किरिकी आती है। वो इस क्लब के नंबर वन होस्ट को बुलाती है, जिसके लिए हारू और हिरोतो दोनों आ जाते हैं। तब किरिकी कहती है कि मैं तुम दोनों में से उसे चूज करूंगी जो मुझे एक सूटेबल ड्रिंक ऑफर करेगा। हिरोतो अपने क्लब के सबसे बेस्ट ब्रांडी ऑफर करता है, वही हारू एक सिंपल से कैन वाली बियर ऑफर करता है। दोनों किरिकी को अपनी रिकमेंड की गई ड्रिंक लेने को कहते हैं। सबको लग रहा था कि किरिकी एक्सपेंसिव ब्रांडी लेगी, मगर वो हारू की बियर कैन लेकर उसे जिता देती है। दरअसल उसने उस मामूली से बियर कैन के लिए पाँच मिलियन पे किया था। इससे अब हारू न्यू नंबर वन होस्ट बन जाता है, जिससे हिरोतो के सारे कस्टमर हारू के हो जाएंगे। और अगले दिन ही हिरोतो क्लब छोड़कर जाने लगता है, मगर हारू उसे साथ मिलकर काम करने के लिए राजी कर लेता है। वन वीक के बाद इनकी सेल बीस मिलियन की हो जाती है, जिससे हारू और रिन काफी खुश होते हैं। वही गाकू इमोशनल होकर रोने लगता है। आगे किडोइन किरोकी से कहता है कि तुम तो सुजुकी का बिजनेस खरीदना चाहती थी ना, अगर तुम हारू को नंबर वन होस्ट बनने में मदद नहीं करती तो सुजुकी अपनी कंपनी मजबूरी में तुम्हें बेच देती, पर तुमने तो उनका काम आसान कर दिया। इस पे किरिकी कहती है कि हार के ही जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। हारू और गाकू के लिए मेरे दिमाग में कुछ बड़े प्लान्स हैं जो मैं वक्त आने पे रिवील करूंगी। एक महीने बाद सुजुकी की मदद से गाकू अपने ऐप के लिए रियल एआई बनवा लेता है, जिससे सेलिंग और बढ़ जाती है। मगर तुरंत ही इनका बिजनेस मॉडल किरिकी कॉपी कर लेती है। वो इसे प्रमोशन करने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ती। वो न्यूज चैनल, बिलबोर्ड सब में एड चलवाती है। पर नेक्स्ट सीन में पता चलता है कि ये सब किरिकी ने नहीं बल्कि उसके डैड ने किया था और किरिकी किसी का बिजनेस मॉडल चोरी करने के खिलाफ थी। दूसरी ओर हारू और उसकी टीम काफी उदास थी, मगर जल्द ही हारू इससे बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ लेता है। वो अपने प्रॉफिट से एक छोटी सी गेमिंग कंपनी और उनके क्रिएटर को खरीदना चाहता है। इस तलाश में वो सकुरा और उसके टीम से मिलते हैं जो काफी बुरे हालात में काम कर रहे थे। हारू उन्हें न्यू ऑफिस और अच्छी वर्क एनवायरनमेंट देने का वादा करता है और अगले ही दिन वो उन्हें अपने न्यू ऑफिस में बुलाता है जो काफी शानदार थी, जिसके एक महीने की रेंट तीन मिलियन थी। साथ ही हारू ने बीस मिलियन सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट कर दी थी। ये जानकर तो गाकू का सर चकरा जाता है। वहीं रिन हिसाब लगाती है कि अब तो हमारे पास सिर्फ छह महीने ऑपरेट करने के लिए पैसे बचे हैं। वहीं सकुरा का कहना था कि प्रॉपर गेम बनाने के लिए दो साल का वक्त लगेगा, वहीं इसे बनाने में एक बिलियन खर्च होंगे। तब हारू इन्हें सर्वाइवल आइलैंड गेम दिखाता है जो बंद हो चुकी है, पर एक टाइम पे उसका काफी क्रेज था, इसलिए हारू उसी गेम को मॉडर्न टच के साथ रिक्रिएट करने को कहता है, जिसमें कम वक्त और कम लागत लगेगा। कुछ दिनों के बाद हारू अपनी मोबाइल गेम डेवलपमेंट की अनाउंसमेंट पार्टी रखता है, जिसमें कई सारे इन्वेस्टर को इनवाइट किया जाता है। यहाँ सुजुकी और मिस्टर केडोइन भी आते हैं। सबके सामने सकुरा अपने गेम आइडिया के बारे में बताना चाहता है, पर वो अपनी स्पीच भूल जाता है।
इसलिए फिर वो पेपर निकालकर अपनी आइडिया पढ़कर सबको सुनाता है। मगर अभी तक हारू डेवलपर के साथ पार्टी में नहीं आया था, इसलिए गाकू सकुरा को अपनी स्पीच स्टेज करने को कहता है, मगर वो अपनी स्पीच रिपीट करने लगता है, जिससे कई सारे इन्वेस्टर वहां से जाने लगते हैं। तभी हारू हीरो की तरह एंट्री लेता है। फिर वो ड्रैगन बैंक गेमिंग कंपनी के एक्स डेवलपर होरिमोतो को सबके सामने लाता है। होरिमोतो बताता है कि कैसे वो ट्रिलियन गेम कंपनी के साथ मिलकर यूनिवर्स की बेस्ट गेम बनाने वाला है, इसलिए ये रेवेन्यू शेयर के बदले इन्वेस्टर को पैसा इन्वेस्ट करने को कहते हैं। अगले दिन रिन सारा कैलकुलेशन करके बताती है कि हमने कल वाले इवेंट से दो बिलियन यान जुटा लिए हैं, जिससे हारू की पूरी टीम खुशी से उछलने लगते हैं। मगर अकेले में हारू गाकू को बताता है कि होरिमोतो एक एक्टर है जिसे मैंने एक्टिंग करने को कहा था। दरअसल ड्रैगन गेमिंग कंपनी वालों ने अपने डेवलपर को दुनिया से छिपा कर रखा था ताकि कोई भी उन्हें पैसों का लालच देकर अपने साइड न कर ले। उन्होंने बस एक एआई जनरेट पिक अपलोड की हुई थी जिसे उन्होंने होरिमोतो का नाम दिया था। उसी बात का मैंने फायदा उठाया। साथ ही वो गाकू को बताता है कि मेरा रियल मोटिव कोई गेम बनाना नहीं बल्कि मीडिया को अपनी मुट्ठी में करना है, जिसके लिए मुझे पैसे चाहिए थे, जो अब गेम में इन्वेस्टमेंट के नाम पे हमारे पास आ चुकी है। हम दो बिलियन में से कुछ पैसे सकुरा और उसकी टीम को देकर उनका मुंह बंद करवा देंगे और कोई छोटी मोटी गेम भी डेवलप करवा देंगे और बाकी पैसों से मीडिया को टेक ओवर करेंगे, क्योंकि बिना मीडिया सपोर्ट के हम अगर कोई भी कंपनी बनाएंगे तो हमसे बड़ी कंपनी या तो हमें एक्वायर कर लेगी या हमारा आइडिया चोरी करके खुद का बिजनेस बना लेगी। इससे गाकू हैरान हो जाता है। उसे सकुरा और उसकी टीम के लिए काफी बुरा लगता है। दूसरी ओर किरिकी के डैड भी हारू की चाल समझ जाते हैं। अगर वो हारू को एक्सपोज करेंगे तो मीडिया उनसे रियल क्रिएटर के बारे में पूछेगी, जिसका जवाब वो नहीं देना चाहते हैं। वहीं किरिकी हारू के इस चाल से काफी इम्प्रेस होती है। दूसरी ओर हारू मिस्टर केडोइन को जाकर अपना सारा प्लान बताता है। अगले दिन रिन भागते हुए ऑफिस आती है और गाकू को अकेले में ले जाकर बताती है कि हमारे अकाउंट से दो बिलियन गायब हो गए हैं, जरूर ये हारू ने ही किए होंगे, आखिर वो कर क्या रहा है। रिन काफी गुस्से में थी, वो हारू को कन्फ्रंट करना चाहती है। तब गाकू उसे रोकता है और बताता है कि ये सब मेरी गलती है, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं हारू को ऐसा करने से रोक सकूं। दरअसल मैं नहीं चाहता कि हमारी टीम में लड़ाई हो, पर मैं वादा करता हूँ कि हमारा गेम जरूर बनेगा। इसके बाद रिन और गाकू मिलकर सकुरा की टीम को सारी सच्चाई बता देते हैं। वो बेचारे तो होरिमोतो के साथ मिलकर गेम बनाने का सपना देख रहे थे, उनका वो सपना टूट जाता है। मगर गाकू बताता है कि ड्रैगन कंपनी में मेरा एक क्लासमेट काम करता है, मैं उससे मिलकर ड्रैगन गेमिंग की डेवलपमेंट टीम के बारे में पता करने की कोशिश करूंगा। पर गाकू भी झूठ बोल रहा था।
दरअसल सच्चाई तो ये थी कि वो ड्रैगन बैंक के सर्वर को हैक करके उनके डेवलपमेंट टीम के बारे में पता लगाने वाले थे। रात में सबके जाने के बाद गाकू अपना हैकिंग शुरू करता है, जिससे उसके हाथ न सिर्फ़ डेवलपमेंट टीम की फ़ाइल लगती है, बल्कि उनके फ्यूचर प्लान भी उसे पता चल जाते हैं। इसलिए एक पल के लिए तो गाकू का ईमान डोल जाता है। वो सारे रॉ फाइल्स डाउनलोड करके बाद में उसे अपने गेम के नाम से लॉन्च करने की सोचता है, पर फिर उसे रियलाइज़ होता है कि इसे बनाने में डेवलपमेंट टीम ने न जाने कितने साल मेहनत किए होंगे, इसलिए किसी का काम चोरी करना सही नहीं होगा। वहीं अगले दिन किरिकी को उसकी टीम बताती है कि हमारे सर्वर को किसी ने हैक किया था। वो चाहता तो डेटा चोरी करके हमारा बिलियंस का लॉस करवा सकता था, मगर उसने हमारे लिए एक नोट छोड़ा कि कहाँ कहाँ हमारे सर्वर में प्रॉब्लम है, जिससे सर्वर हैक हुई और उसे हमें जल्दी ही ठीक कर लेना चाहिए। किरिकी को ये गाकू का ही काम लगता है, क्योंकि जब वो इंटरव्यू के लिए आया था तब वो हैकिंग के बारे में काफ़ी कुछ बता रहा था, इसलिए वो तुरंत गाकू को कॉल करके अगले दिन डेट पे बुलाती है, जिससे गाकू हैरान हो जाता है। पर पहली बार किसी ने उसे सामने से डेट के लिए पूछा था तो वो मना नहीं कर पाता। अगले दिन किरिकी उसे एडवेंचर पार्क ले जाती है, जहां वो खुलकर गाकू के साथ एंजॉय करती है। फिर रात में वो गाकू के साथ जायंट व्हील पे बैठती है और तब वो उससे पूछती है कि हमारे सर्वर को किसने हैक किया, पर कोई डेटा चोरी नहीं की, क्या लगता है तुम्हें उसने सर्वर हैक क्यों किया होगा? इससे गाकू घबरा जाता है और सोचता है कि अगर मेरे जगह हारू होता तो वो क्या जवाब देता। फिर वो उससे कहता है मुझे नहीं पता तुम किस बारे में बात कर रही हो। मगर किरिकी के जोर देने पे वो कह देता है कि हो सकता है हैकर तुम्हारे गेमिंग डेवलपमेंट टीम की इंफॉर्मेशन निकालना चाहता हो या और कोई ऐसी चीज जो पब्लिक नहीं है। डेट खत्म होते टाइम किरिकी अपने डेवलपमेंट टीम के हेड हेबीजिमा के बारे में गाकू को बता देती है, जिससे गाकू की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। नेक्स्ट सीन में गाकू रिन और हारू के साथ हेबीजिमा से मिलने जाता है और उसे गेम बनाने में मदद करने के लिए राजी कर लेता है। इसके बाद हेबीजिमा ट्रिलियन गेम के ऑफिस आकर बाकी के टीममेट से मिलकर गेम का आइडिया डिस्कस करता है। फिर ये एक बबल बस्टर गेम बनाने में जुट जाते हैं। कुछ वक्त के बाद इनका गेम बनकर तैयार हो जाता है। हारू का गोल था जल्दी से वन मिलियन लोग इस गेम को डाउनलोड करके खेलना शुरू कर दे। इन्होंने अपने गेम को छह तारीख को लॉन्च करने का फैसला किया था, मगर उसी दिन ड्रैगन कंपनी भी अपनी न्यू बबल गेम लॉन्च करने का अनाउंसमेंट कर देती है, जिसका वो भरपूर एड भी चलवाते हैं। इससे सकूरा टेंशन में आ जाता है। वहीं हेबेजिमा कहता है कि मैंने तुम्हारी गेम बनाने में मदद कर दी है, अब मेरा काम खत्म होता है, मुझे ड्रैगन गेमिंग कंपनी में न्यू गेम बनाने का असाइनमेंट मिला है। सकूरा हेबेजिमा को रोकना चाहता है, पर हेबेजिमा अब चार्ज करने की बात करता है। उससे ड्रैगन बैंक कंपनी में 180 मिलियन यान सैलरी मिलती थी, जो कि गाकू अफोर्ड नहीं कर सकता। फिर भी वो हेबेजिमा को प्रॉफिट में तीन परसेंट शेयर ऑफर करता है। अगर बबल आइलैंड गेम पाँच बिलियन प्रॉफिट करती है तो हेबेजिमा को एक 150 मिलियन मिलेंगे। मगर हेबीजिमा को केरिकी के डैड की धमकियां याद आ जाती है। दरअसल जब उन्हें पता चला कि हेबीजिमा ट्रिलियन गेम की मदद कर रहा है तो उन्होंने उसे जल्द से जल्द वहां से निकलने को कहा, वरना वो हेबीजिमा और ट्रिलियन गेम दोनों को बर्बाद कर देंगे। इसलिए हेबीजिमा हारू का ऑफर रिजेक्ट कर देता है। आगे वो ड्रैगन गेमिंग के लॉन्च इवेंट पे पहुंचता है, जहां पहली बार ड्रैगन गेमिंग हेबीजिमा को डेवलपर होने का क्रेडिट देती है। मगर हेबीजिमा को ट्रिलियन गेम में बिताए हुए पल याद आने लगते हैं और वो सबके सामने अनाउंसमेंट कर देता है कि मैं आज ही ड्रैगन गेमिंग छोड़कर ट्रिलियन गेम ज्वाइन कर रहा हूँ। इससे ट्रिलियन गेम की काफी ज्यादा पब्लिसिटी हो जाती है। दूसरी ओर हारू एक टैलेंट मीडिया एजेंसी खरीद लेता है, जिससे वो अपने पॉपुलर मॉडल से बबल गेमिंग की पब्लिसिटी करवाता है, जिससे गेम रिलीज होने के 10 दिन के अंदर ही एक मिलियन डाउनलोड कंप्लीट हो जाते हैं और ये प्ले स्टोर के टॉप थ्री गेम के अंदर भी आ जाता है और कुछ ही दिनों में इनकी गेम नंबर वन गेम बन जाती है, जिससे गाकू और उसकी टीम बहुत खुश होते हैं और ये जमकर पार्टी करते हैं। और इसी दिन हारू रिवील करता है कि हमें गेम से पाँच बिलियन का प्रॉफिट हुआ है, यानी अब हम सब मिलियनेयर बन चुके हैं। मगर हारू अभी भी अपने ट्रिलियन यान कमाने के सपने को नहीं भूला था। वो ट्रिलियन टीवी नाम की एक ऑनलाइन चैनल खोलना चाहता है। ये दोनों फिर मिस्टर केडोइन के पास जाकर अपना आइडिया बताते हैं, जिस पर मिस्टर केडोइन कहते हैं कि तुम्हें पहले शोज कैसे बनाते हैं और उन्हें डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाता है ये सीखना होगा। ये रातों रात नहीं होने वाला, इसमें टाइम लगेगा। पर इन सब के बारे में भी हारू ने सोच रखा था। वो पहले वेदर फोरकास्टिंग चैनल को खरीद कर वीडियो डिस्ट्रीब्यूशन सीखता है और फिर अपने मीडिया एजेंसी के मॉडल के साथ मिलकर नए नए शोज बनवाता है। जल्द ही हारू को एक मोबाइल फोन कंपनी की स्पॉन्सरशिप भी मिल जाती है। पर आगे इन्हें पता चलता है कि ड्रैगन बैंक ने डेरेक्स नाम की फॉरेन फर्म खरीद ली है, इसलिए हारू अपने चैनल पे सिर्फ न्यूज ब्रॉडकास्टिंग करने का फैसला करता है ताकि उसकी ड्रैगन बैंक से टकराव ना हो। इसके लिए गाकू एआई बेस्ड वीडियो एनालाइजर बनाता है जो रियल और फेक न्यूज को आइडेंटिफाई करेगा। कुछ दिनों के बाद ही इन्हें एक न्यूज मिलती है कि एक अपराधी पुलिस के गिरफ्त से फरार हो गया और उसने एक रेस्टोरेंट में लोगों को होस्टेज बना लिया है। गाकू तुरंत ही इस न्यूज को अपने चैनल पे ब्रॉडकास्ट करवाता है, साथ ही रिपोर्टर को उस रेस्टोरेंट के बाहर भेजकर मौके की लाइव रिपोर्टिंग करवाता है। साथ ही इन्हें रेस्टोरेंट के अंदर एक बंदे से फुटेज मिल जाती है जो बाकी न्यूज चैनल वालों के पास नहीं थी। इससे इनकी न्यूज चैनल को काफी व्यूअरशिप मिलती है और पुलिस को इस सिचुएशन से डील करने में हेल्प भी मिलती है। वो काफी आसानी से रेस्टोरेंट में घुसकर मुजरिम को पकड़ लेते हैं। इसी खुशी में हारू अपनी टीम को पार्टी देता है। आगे वो अपनी टीम के साथ मिलकर एनिमे बनवाता है। इसमें भी उसे ड्रैगन कंपनी से भिड़ना पड़ता है। इधर किरिकी के डैड मिस्टर केडोइन से मिलकर हाथ मिलाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि मिस्टर केडोइन हारू का साथ छोड़ दे। इसके बदले वो मिस्टर केडोइन को अपनी सारी एडवर्टाइजमेंट देने का वादा करते हैं जो मिस्टर केडोइन अपने टैलेंट मीडिया हाउस के मॉडल को दे सकते हैं। मिस्टर केडोइन सारी बात हारू को बताते हैं।
जिसपे हारू का जवाब होता है कि आपको अपने टैलेंट मीडिया हाउस के लिए जो सही लगता है वही करना चाहिए और अच्छे ऑफर्स को कभी हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। मगर फिर भी मिस्टर किडोइन किरिकी के डैड का ऑफ़र ठुकरा देते हैं। तब ड्रैगन बैंक वाले गोकू, हारू और मिस्टर किडोइन को अपने ऑफ़िस बुलाकर उनसे दोस्ती करना चाहते हैं। वो अब ट्रिलियन गेम के सारे स्टॉक खरीदना चाहते हैं। इसके लिए वो सत्तर बिलियन यान देने को तैयार थे। साथ में वो अपनी बेटी देने को भी तैयार थे। मतलब वो किरिकी की शादी हारू से करवाकर उसे अपना दामाद बनाना चाहते थे, क्योंकि उन्हें हारू में वो जज्बा दिखता है जो कि एक वक्त पे उनमें था। इससे गाकू हैरान हो जाता है, पर इससे भी ज़्यादा वो तब हैरान होता है जब हारू बताता है कि मैं पहले से शादीशुदा हूँ, इसलिए मैं ये ऑफ़र नहीं एक्सेप्ट कर सकता। इससे किरिकी चिढ़ जाती है, मगर बाद में गाकू को पता चलता है कि शादीशुदा होने वाली बात हारू ने झूठ बोली थी, ताकि अगर वो शादी के लिए मना करे तो किरिकी को शर्मिंदा ना होना पड़े। आगे हारू, गाकू और मिस्टर किडोइन से अच्छे से बातचीत करने के बाद अगले दिन किरिकी के डैड से मिलकर उनका ऑफ़र रिजेक्ट कर देता है। साथ ही वो कहता है कि आप हमारी कंपनी खरीदना चाहते हो और हम आपकी कंपनी। किरिकी के डैड को ये मज़ाक लगता है, वो ज़ोर से हंसने लगते हैं, पर उन्हें क्या पता था कि हारू जो सोचता है वो करके भी दिखाता है। वो अपने कंपनी को और बड़ी करने के लिए कैशलेस बैंक क्रिएट करता है, जिससे लोग ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र कर सके। इसमें भी उसे काफ़ी सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, पर वो और उसकी टीम हार नहीं मानती। इसके बाद हारू पब्लिक रेलवे सुई सुई को अपने अंडर लेना चाहता है। इस बात की खबर किरिकी के डैड को चल जाती है। वो हारू को लंच पे बुलाकर बताते हैं कि हमने सुई सुई के साथ पहले ही पार्टनरशिप कर ली है और ये तो अभी शुरुआत है। दूसरी ओर गाकू की टीम को पता चलता है कि उनके स्टीम सर्विस में वायरस आने की वजह से सर्वर डाउन हो गया है, जिसकी वजह से वो लैब नहीं हो पाएँगे। उसी वक्त गेमिंग सर्वर भी डाउन हो गया था। गाकू सिस्टम चेक करता है, जिससे उसे पता चलता है कि किसी ने उनका सर्वर हैक कर गेम डिवीज़न, टेलीविज़न डिवीज़न और बिज़नेस डिवीज़न का सारा डेटा चोरी कर लिया है। ट्रिलियन गेम के सारे यूज़र का एड्रेस और अकाउंट नंबर चोरी हो गया है। गाकू तुरंत कॉल कर डेटा लीक वाली बात हारू को बताता है, जिसके बाद किरिकी के डैड हारू से कहते हैं कि तुमने हमारे सत्तर बिलियन की ऑफ़र को ठुकरा कर सोचा कि तुम इससे भी बड़ी कंपनी बना लोगे, मगर अब देखो लोग तुम्हारे क्रेडिटबिलिटी पे सवाल उठाएँगे। लेकिन अगर तुम अपने घुटनों पे गिरकर मुझसे मदद मांगोगे तो मैं अभी भी तुम्हारी कंपनी खरीद सकता हूँ। इससे हारू को गुस्सा तो बहुत आता है, पर वो चुप रहना ही बेहतर समझता है। अगले दिन ही रिन कंपनी के प्रेसिडेंट होने के नाते प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने यूज़र से डेटा लीक के लिए माफ़ी मांगती है। फिर वो इस गलती के लिए खुद को जिम्मेदार ठहराकर ट्रिलियन गेम कंपनी की प्रेसिडेंट की पोस्ट से रिजाइन कर देती है। नेक्स्ट सीन में हारू घुटनों के बल बैठकर किरिकी के डैड से मदद माँगता है और फिर ये भी पूछता है कि क्या उनकी बेटी से शादी करने वाला ऑप्शन अभी भी है। गाकू हारू को साइड में ले जाकर कहता है कि आखिर इसके पीछे क्या प्लान है।
इस पे हारू कहता है कि इस सिचुएशन में मेरे पास कोई प्लान नहीं है, मुझे ट्रिलियन यान कमाना है। अगर मैं किरिकी से शादी कर लूँगा तो उसके डैड से बिज़नेस के सही दाव पेच सीखकर ट्रिलियन यान आराम से कमा लूँगा। इससे गाकू को काफ़ी बुरा लगता है, क्योंकि गाकू और हारू को तीस बिलियन मिल जाएँगे, मगर उनके एम्प्लॉय ने जो इतनी मेहनत की थी वो बेकार चली जाएगी। मगर हारू सिर्फ़ अपने बारे में सोचता है, जिससे गाकू नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है। अगले दिन हारू ड्रैगन कंपनी का डायरेक्टर बनकर ट्रिलियन गेम कंपनी के ऑफ़िस आता है। उसकी टीम को यकीन ही नहीं होता कि हारू ऐसा कर सकता है। हारू और मिस्टर किडोइन के शेयर बेच देने से अब ट्रिलियन कंपनी ड्रैगन कंपनी की हो गई थी। टेक ओवर के बाद ड्रैगन कंपनी का एक एम्प्लॉय ट्रिलियन गेम का प्रेसिडेंट बनता है। वो काफ़ी खड़ूस था। वो उनसे क्रिएटिव वर्क करने के बजाय गेम में बग ढूँढने का काम सौंप देता है। गाकू को जनरल डिपार्टमेंट में डाल दिया जाता है। गाकू हारू के साथ बिताए हुए पलों को याद करके रोने लगता है। रात में हारू गाकू से मिलने आता है और कहता है कि ट्रिलियन यान कमाने के अलावा मेरा एक और सपना था। मैं ड्रैगन कंपनी को बर्बाद करना चाहता था। किरिकी के डैड ने कई सारे स्कैम किए हैं। मैं उन्हें एक्सपोज करना चाहता हूँ, मगर इसके लिए मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए। तुम्हें सीईओ के कंप्यूटर का सारा डेटा चोरी करना होगा। सच्चाई जानकर गाकू उसकी मदद करने को तैयार हो जाता है। वो डेटा चोरी करके उसे ऑनलाइन कर देता है, जिससे किरिकी के डैड की ब्लैकमेलिंग, ज़मीन की कालाबाजारी और बड़े बड़े मंत्री को घूस देने की बात एक्सपोज हो जाती है। पर वो फटाक से सिर्फ़ एक न्यूज़ बताकर सारा वीडियो ब्लॉक करवा देता है। इसके बाद वो बोर्ड मेंबर की मीटिंग बुलाते हैं। इसमें वो गाकू और हारू को भी बुलाते हैं। दरअसल गाकू जब डेटा चोरी करने के लिए सीईओ के ऑफ़िस में गया था, तब उसने सीसीटीवी फुटेज डिलीट कर दिया था। पर वहाँ एक और हिडन सीसीटीवी था, जिसके वजह से वो पकड़ा गया। पर उन्हें ये नहीं पता था कि हारू ने स्टॉक होल्डर को सीईओ का काला सच दिखाकर डरा दिया था, जिसके वजह से उन्होंने अपना अपना स्टॉक बेच दिया। अब हारू के पास ड्रैगन कंपनी का 16 परसेंट स्टॉक आ चुका था। वो बाकी के बोर्ड मेंबर को अपने सेट कर लेता है। साथ ही उसने गाकू से कहकर सीईओ के वेबकैम को हैक करवा लिया था। इसलिए जब वो एक्सपोज हुआ तो उसने कैबिनेट मिनिस्टर से कहकर सारे वीडियो डिलीट करने को कहा और उस वक्त उनसे और भी कई सारे बातें की, जिसकी वीडियो गाकू के पास पहुँच गई और अब ये एक पुख्ता सबूत है। पर अभी भी छह परसेंट शेयर की ज़रूरत थी, तब जाकर 51 परसेंट शेयर कंप्लीट होंगे, जिससे न्यू सीईओ बन जाएगा। हारू किरिकी को अपने छह परसेंट शेयर देने को कहता है। किरिकी के डैड को लगता है कि ये तो मेरी बेटी है, ये बिल्कुल ऐसा नहीं करेगी, मगर वो शेयर देने के लिए मान जाती है, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करेगी तो हारू उसके डैड को पब्लिक में एक्सपोज कर देगा, जिससे ड्रैगन बैंक बर्बाद हो जाएगा। इसलिए वो अपनी कंपनी को बचाने के लिए हारू की बात मान लेती है। इसके बाद एक ट्विस्ट आता है। हारू खुद की जगह गाकू को ड्रैगन कंपनी का सीईओ बना देता है। इसके बाद गाकू और हारू रिन के पास जाते हैं, जो एक फ्लावर शॉप पे काम कर रही थी।
वो उसे सारी बात बताकर कंपनी में वापस ले लेते हैं। नेक्स्ट सीन में गाकू और हारू ड्रैगन बैंक कंपनी के टॉप फ्लोर पे होते हैं और याद करते हैं कि कैसे यहाँ काम करना उनके लिए एक सपना था और अब वो इस कंपनी के सीईओ बन चुके थे। कुछ दिनों के बाद ट्रिलियन गेम कंपनी अपनी पेरेंट कंपनी ड्रैगन बैंक को एक्वायर कर लेती है। गाकू ट्रिलियन गेम कंपनी का सीईओ बन जाता है और किरिकी को ड्रैगन बैंक का प्रेसिडेंट बना दिया जाता है। वहीं मिजुकी की फ्लावर बिज़नेस खरीद कर वो रिन को उसका प्रेसिडेंट बना देता है, मगर हारू बिन बताए कहीं गायब हो जाता है। वो दो साल बाद वापस आता है। जब गाकू फ़ूड वेंडिंग मशीन से खाना खरीद रहा था, तब हवा से उसका नोट उड़ जाता है, जिसे हारू पकड़ लेता है। फिर वो उसे अपनी लैम्बोर्गिनी में बैठाकर हार्बर ले जाता है। अब उसका अगला प्लान हार्बर बिज़नेस में इंटर करने का था। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। तो दोस्तों, इन दोनों दोस्तों की सक्सेस स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना। और अगर आप भी अपने दोस्त के साथ ट्रिलियन डॉलर्स कमाना चाहते हो तो ये वीडियो इसके साथ ज़रूर शेयर करना। सो वेल गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.